दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक मात्र ऐसे इंसान के बारे में बताने जा रहे हैं जो चड़ा था कैलाश परवत कहा जाता है कि कैलाश परवत पर आज तक कोई भी नहीं चड़ पाया है क्योंकि कैलाश परवत को शिवजी का घर माना जाता है लेकिन हजार साल पहले एक बुद्धिस्ट मॉंग कैलाश परवत पर चड़ा था उस मॉंग का नाम था जैक्सन मिलारैपा ये तिबबत के एक अध्यात्मिक गुरू थे और पूरी दुनिया के एक मात्र ऐसे इंसान थे जो कैलाश परवत पर गए थे और वहीं से उन्होंने मोक्ष की प्राप्ति की थी तो दोस्टों कैसी लगी आप कोई वीडियो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें